घर की सामग्री से बनाएँ एक ऐसी नई रेसिपी जो सभी को बहुत पसंद आए। देखते ही आप इसको बनाने लगेंगे। सबसे पहले यहाँ पे हमने लिए हैं कद्दूकस किए हुए कच्चे आलू। इन्हें मैंने मोटे वाले कद्दूकस से कद्दूकस किया था। पानी में भिगो के रखा है ताकि ये काले नहीं पड़े। हमें इसे दो तीन बार अच्छे से धोना होता है ताकि इसका जो सारा स्टार्च है वो बिल्कुल अलग निकल जाए। और फिर जब हम इसे अच्छे से धो देंगे तो इसका सारा पानी हमें निकलने देना होता है, बिल्कुल अच्छे से निचोड़ के इसका पानी जो है निकालना होता है। तो यहाँ पे हमने छलनी में इन्हें छान के रख ली है। अब एक स्पैटुला की मदद से इसे प्रेस करते हुए जो भी इसका एक्स्ट्रा पानी है वो भी निकाल देंगे। लेकिन इसे आपको पानी से तभी बाहर निकालना है जब आप ये रेसिपी बनाना शुरू कर दें। पहले से ही निकाल के रखेंगे तो ये आलू काले पड़ने लग जाते हैं। इनको अब मैं एक बाउल में निकाल देती हूँ। तो एक बाउल में हमने यहाँ पे निकाल दिए हैं। इसके बाद इसमें अब मैं डालती हूँ स्वाद के अनुसार नमक और नमक के साथ Cornflour डाल देती हूँ। दो से तीन स्पून मैं अभी Cornflour इसमें डालती हूँ। बस हमें हल्का Cornflour डालना होता है ताकि इससे क्या क्रिस्पीनेस आएगी। और इसे Cornflour को अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ इसमें। रेसिपी अभी आपको एंड तक देखनी है और लाइक नहीं किया है तो ज़रूर लाइक करें। ये हमारा बिल्कुल मिक्सचर तैयार हो चुका है। अब एक पैन को मैंने गैस पे रखा है। इसमें मैंने बस एक स्पून ऑयल डाला है ताकि ये हमारा पैन जो है वो ऑयल से अच्छे से ग्रीस हो जाए। और जो हमने आलू का मिक्सचर तैयार रखा था कॉर्न Cornflour और नमक के साथ, वो सारा मिक्सचर इसमें हम डाल देंगे और इसको अच्छे से चारों तरफ फैला देंगे। बिल्कुल एक लेयर बना देंगे इसकी पतली सी, जैसे एक बेस टाइप का हमारा तैयार हो जाएगा। इसमें हम मैदा, सूजी, बेसन किसी भी चीज़ का यूज़ नहीं करने वाले हैं। और देखिए हमने एकदम गोल गोल एकदम अच्छे से सेट इसे कर लिया है चारों तरफ से। अब हल्का सा एक स्पून ऑयल, एक से दो स्पून ऑयल इसमें और डाल देंगे ताकि ये क्रिस्पी बनकर हमारा तैयार हो, है ना। गैस को हमें मीडियम में ही रखना है, मीडियम, और बीच बीच में हमें सिम करके ही इसे सेकना होता है। जब तक वो हमारा बन रहा है, इधर हम बारीक कट की हुई कैप्सिकम, टमाटर, Sweet Corn और Cheese लेते हैं। हमने Sweet Corn को हल्का बॉईल भी कर लिया था। नमक, Pizza Seasoning ये सब भी डाल देते हैं। इसकी एक स्टफिंग जो है बना के तैयार कर रहे हैं। Red Chilli Flakes डाल रही हूँ। चिली फ्लेक्स आप अपने पसंद से कम ज़्यादा कर सकती हैं। Chat Masala फ्लेवर के लिए डाल दिया है और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। और ये जो स्टफिंग है मेरी वो बिल्कुल बनकर तैयार हो जाती है। तो अब मेरी स्टफिंग तैयार हो गई है। वहाँ पे साइड में हमारा जो हमने आलू का बेस रखा था वो भी हमारा सिक गया होगा। देखिए अच्छे से गोल्डन गोल्डन हो गया है, साइड से आप देख सकते हो ये इजीली हमारा उठकर आ रहा है, पलट सकता है, तो इसको हम पलट देंगे और दूसरी साइड से भी गैस को सिम कर देंगे बिल्कुल, और दूसरी साइड से सिकने देंगे। और इसमें हम क्या करेंगे, जब तक हम बीच से इसको ऐसे कट करेंगे, हमें प्रॉपर कट नहीं करना है, बस ऐसे एक निशान बनाना है ताकि ये अच्छे से फोल्ड हो सके।
इस तरीके का निशान हमें पलटे से ही बना देना होता है, आप चक्कू से भी बना सकती हैं। अब ये हमने pizza Sauce लिया है, pizza चटनी ली है। अगर आप pizza Sauce चटनी जैसे बच्चों वगैरह को तो सबको पसंद होती है, लेकिन बड़े लोगों को नहीं पसंद तो आप ग्रीन चटनी भी ले सकते हैं। और जो स्टफिंग हमने तैयार किया है वो एक कॉर्नर पे हम इसके लगा देंगे। जैसे हमने जो पार्ट को डिवाइड किया है ना, तो उसके एक पार्ट पे हम लगा देते हैं और हल्की सी ऊपर से Cheese और डालते हैं अगर आपको Cheese खाना पसंद है तो। ये थोड़ा चीज़ी नाश्ता हमारा तैयार होगा बिना मैदा की। हमारी ये sandwich है, एक pizza sandwich हम बना रहे हैं, वो भी बिना मैदा के। देख रहे हैं क्या है, एकदम नई रेसिपी ना। अब देखिए नीचे से भी सिक गया है, तो इसे हम अच्छे से प्रेस करते हुए हल्का सा और सेक लेते हैं दोनों तरफ से, ताकि इसकी जो अभी हमने Cheese डाली है वो भी अच्छे से मेल्ट होके आए और अच्छे से हमारी जो वेजीज है वो भी कुक हो जाए। गैस को हमें एकदम सिम रखना है, हल्का सा हम ढककर पका लेते हैं ताकि Cheese वगैरह अच्छे से मेल्ट हो जाए। और अब हम इनको प्लेट में निकालेंगे कि देखिए अच्छे से प्रॉपरली हमारा ये सिक चुका है। इसको मैं सर्व करूँगी। तो Cheese भी हमारी मेल्ट हो गई है, मैं अभी आपको दिखाती हूँ। इसके दो पार्ट कट कर देंगे हम, sandwich की तरह इसको सर्व करेंगे। तो आप इसे केचप से सर्व कर सकते हैं या फिर आप चटनी से भी कर सकते हैं। ये हम दो पीसेस में कट कर लेते हैं और हमारी ये बिना pizza बेस, बिना ब्रेड, बिना मैदा के नई रेसिपी एकदम sandwich, pizza sandwich जो है वो बिल्कुल बनकर तैयार हो चुकी है। तो ये बिल्कुल नुकसान नहीं करेगी, आप कभी भी किसी के लिए बना सकते हैं। कम मेहनत में घर की सामग्री से बनकर तैयार होती है। कैसी लगी मेरी ये रेसिपी? उम्मीद है आप सबको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करना मत भूलना। मैं आप सबसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ मिलूंगी। तब तक आप इसको एंजॉय करें। Bye bye.